Hello and welcome friends Libra Calc सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वावत करता हूँ और आज की ये वीडियो है Libra Calc की अगर आप इस पूरे डेटा को सेलेक्शन में लेना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं अगर आपका कहना ये है कि आप Ctrl A प्रेस कर लिजे तो ये पूरी शीर्ट सेलेक्शन में आ जाती है जबकि एक्सल में ऐसा नहीं होता है अगर आप एक्सल यूज करते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं अगर मैं यहां पर क्लिक कर देता हूँ और Ctrl A प्रेस करता हूँ तो केवल ये डेटा ही हमारा सेलेक्शन में आता है ठीक है बात समझ में आ रही है जबकि यहां Libra क्यार्ट में अगर मैं इस डेटा में कहीं क्लिक करता हूँ और Ctrl A प्रेस करता हूँ तो यहां पर देख सकते हैं पूरा डेटा ही सेलेक्शन में आ जा रहा है तो इसके लिए शॉटकट की क्या यूज़ कर सकते हैं कि हमारा यही डेटा सेलेक्शन में आया तो इसके लिए आप Ctrl के साथ जो इन्टू शाइन होता है इन्टू उसको प्रेस कीजिए Ctrl और इन्टू प्रेस करते हैं तो यह देखेंगे कि पूरा डेटा सेलेक्ट हो जाएगा मैं आपको करके दिखाता हूँ देखिए यही पूरा डेटा सेलेक्ट हो रहा है ना कि पूरा पेज सेलेक्ट हो रहा है आपको into वाला जो star वाला symbol है वो कहां से प्रेस करना है numeric key प्रेस करनी है आपको alpha numeric key नहीं प्रेस करनी है आपको केवल numeric key प्रेस करनी है तभी ये selection में आएगा I hope की बात समझ में आई होगे वीडियो पसंद आया तो share करें Thank you for watching this video